नेक्स्ट में देखा फोर्थ क्वेश्चन जो है, फोर्थ में लिखा है nth term of a list of number is given by this. जो हमारा nth term है वो nth term of list number a n है और सम निकालना है। फिर से वही वाली बात, अगर ए एन दिया है, अगर ए एन दिया है थ्री प्लस टू एन, तो मैंने क्या समझाया था अभी अभी जस्ट कि आप सबसे पहले बेटा एन की वैल्यू वन रख लो और एन की वैल्यू टू रख लो, ये दो काम कर लो। सबसे पहले अगर ए एन वाला क्वेश्चन आ जाए और एस एन वाला क्वेश्चन आ जाए, आपको सबसे पहले एन की वैल्यू वन और टू रखनी है। तो चलो अगर एन को वन रखा तो ए वन कितना आएगा, three plus two into one, तो थ्री प्लस टू क्या फाइव आ जाएगा। अच्छा एन को टू रखें तो ए टू कितना आएगा, three plus two into two यानी कि थ्री प्लस फोर सेवन आ जाएगा। इस बार आपको ए वन और ए टू डायरेक्ट मिल जाते हैं, ए एन वाले क्वेश्चन में ए वन और ए टू डायरेक्ट मिल जाता है। यहाँ पे जरूर थोड़ा सा हमें एस टू से पहले ए टू निकालना पड़ता है, ठीक है, ये थोड़ा ध्यान रखना है डिफरेंस दोनों, दोनों में। चलिए डिफरेंस कितना हो जाएगा, डिफरेंस होता है A two minus A one, तो ये आपका आ जाएगा सेवन माइनस का फाइव यानी टू आ जाएगा डिफरेंस। डिफरेंस कितना आ गया, क्या डिफरेंस बेटा टू के बराबर आ गया है? अच्छा डिफरेंस आ गया। अब क्या निकालना है, सम ऑफ ट्वेंटी फोर टर्म्स। तो भाई एस एन का फॉर्मूला क्या है, N by two, two A plus N minus one into D, ये हमारा एस एन का फॉर्मूला है। अब अगर इसको सॉल्व कर दिया जाए तो देख लेते हैं कितना आंसर आ रहा है। तो एन की वैल्यू हमारी कितनी है, हमें ट्वेंटी फोर का सम निकालना है, सम ऑफ ट्वेंटी फोर टर्म्स बताना है कितना है। तो देखो कितना आएगा, तो twenty four upon two bracket में टू इंटू फर्स्ट टर्म हमारा कितना है फाइव, यहाँ पे twenty four minus one difference is two, difference is two, ये आ जाएगा, ये आ गया। काफी बच्चों ने आंसर कर दिया है, देखते हैं बाकी। तो ये तो ट्वेल्व हो जाएगा, ये टेन हो गया, ये ट्वेंटी थ्री होगा, ट्वेंटी थ्री का टू में मल्टीप्लाई होगा फोर्टी सिक्स आ जाएगा, यानी ट्वेल्व इंटू फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे तुम्हारा seven carry sixty seven, six seventy two A part, A part answer आ जाएगा। तो यहाँ पे ए पार्ट सेवेंटी वन परसेंट बच्चों ने कर दिया है, ठीक है, सेवेंटी वन परसेंट बच्चों ने सही कर दिया है और इसका आंसर बता दिया है सिक्स सेवेंटी टू, जो कि ए पार्ट है।